चित्रकूट का प्रसंग है। कितना इमोशनल प्रसंग है। कहा जाता है यह प्रसंग भरत और श्री राम का मिलाप है। तीनों माताएँ भरत के साथ श्री राम, लक्ष्मण और माता सीता के साथ सभी मिल रहे हैं। उसी समय श्री राम को यह सूचना मिलती है कि उनके पिता का देहांत हो गया है। श्री राम विचलित हो जाते हैं और फिर देखा जाए तो आपस में बातचीत होती है। उसी समय राजा जनक और माता सीता के बीच वार्ता होती है। माता सीता किस तरह से जनकपुर से अयोध्या पहुँची और अयोध्या से फिर वन पहुँची, लेकिन उनके संस्कारों में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। माता सुनैना और राजा जनक ने जिस तरह से माता सीता को संस्कार दिए, यह एक महत्वपूर्ण विचार है। सीता माता जिस तरह से अपने माता पिता को पूजती थीं, उसी तरह अपने सास ससुर को पूजती थीं। उन्हें जरा भी दुख नहीं हुआ कि वन में आई हैं। लेकिन आजकल देखा जाए तो आज की नारियाँ में इतनी सहन शक्ति नहीं है। इस तरह से Ramayan में जो भरत मिलाप था, एक महत्वपूर्ण मिलाप था। बाद में भरत अपने बड़े भाई का पादुका लेकर लौट गए और उन्हें चौदह वर्षों तक पूजा किए। जिस प्रकार श्री राम ज़मीन पर सोते थे, उसी प्रकार भरत चौदह वर्षों तक ज़मीन पर सोए। ये भाइयों का एक स्नेहपूर्ण वातावरण को दर्शाता है। जैसा कि कहा जाता है कि जो युद्ध होता है ज़मीन, जायदाद और पद के लिए, लेकिन उन सभी भाइयों में देखा गया कि प्रेम और स्नेह के लिए युद्ध हुआ। कहने का तात्पर्य यह है कि उन सभी भाइयों में कितना प्रेम था, कितना स्नेह था, ये शिक्षा हमें Ramayan से मिलती है। जय श्री राम।